Question number 7 says the diameter of the moon is approximately one fourth of the diameter of the earth. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो चीज़ों के बीच का रिलेशनशिप दिया हुआ है आपको, एक तो डायमीटर ऑफ अर्थ और दूसरा डायमीटर ऑफ मून। अब यहाँ पे लेट्स से कि आपके पास जो डायमीटर है अर्थ का, इट इज़ एक्स। हम ये मान के चल रहे हैं कि जो डायमीटर है अर्थ का it is basically x for you. अब यहाँ पे आपका रेडियस कितना हो जाएगा, रेडियस ऑफ अर्थ वो हो जाएगा आपका एक्स बाय टू, ठीक है। अब यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन क्या दी हुई है उसको यूज़ करते हैं कि उन्होंने बोला कि जो डायमीटर ऑफ मून है वो किसके इक्वल है, it is equal to one by four of diameter of earth. अब यहाँ पे डायमीटर ऑफ मून किसके इक्वल हो जाएगा आपका, it will be equal to one by four of x, ठीक है। अब आपको निकालना है रेडियस ऑफ मून। अभी हमने क्या निकाला है, डायमीटर ऑफ मून। तो रेडियस ऑफ मून निकालने के लिए क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे टू से, और डिवाइड करोगे जब टू से तो आपके पास फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, एक्स बाय एट। तो आप देख सकते हो कि आपके पास अब दोनों के रेडियस आ चुके हैं, दोनों के रेडियस आपके पास हैं। आपने अब रेशियो निकालना है। रेशियो कैसे निकलता है, ratio will be equal to surface area of moon divided by area of earth. और मून का जो surface area होगा it depends on four pi r square, जो कि किसका होना चाहिए, आर मून का, और फोर पाई आर ई का स्क्वायर। फोर पाई और फोर पाई तो दोनों कांस्टेंट है, इससे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। फ़र्क पड़ेगा तो किससे पड़ेगा, रेडियस से, क्योंकि they are both different. Moon का रेडियस कितना है, एक्स बाय एट का स्क्वायर, और आर ई कितना है आपका, it is basically x by two का स्क्वायर। तो आपके पास ऊपर वैल्यू कितनी आ जाएगी, x square divided by sixty four, x square divided by four. X square से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा आपका, और आपके पास फोर और सिक्सटी फोर भी कैंसिल हो जाएगा, वन आ जाएगा। और ये बेसिकली पता है कैसा है, यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वन बाय सिक्सटीन है ना, और ये भी वन बाय वन है हमारा, नहीं, नहीं सॉरी, या it is one by one, तो डिवाइड करना है हमें वन बाय वन से, तो हमारा आंसर क्या आएगा, वन बाय सिक्सटीन ना, सिक्सटीन बाय वन नहीं। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। So the ratio is one ratio sixteen for question number seven.